दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr. Vikas Sharma और आज चर्चा करते हैं homeopathic medicines for fever. दोस्तों ये जानते हैं कि homeopathy में कौन सी मेडिसिन हैं जो बुखार को ठीक करने में बहुत कारगर साबित होती हैं। दोस्तों ऐसी मेडिसिन पे भी चर्चा करेंगे जो कि इनिशियल स्टेजेस पे ली जा सकती हैं, जिससे आपके fever के फर्दर सिम्टम्स प्रिवेंट हो सकते हैं। दोस्तों विशेष रूप पे हम Arsenic Album और Belladonna इन दो मेन मेडिसिन के ऊपर चर्चा करेंगे। दोस्तों एक और मेडिसिन Gelsemium पे भी चर्चा करेंगे जो कि फ्लू सिम्टम्स के लिए ली जा सकती है। दोस्तों आगे चर्चा करते हैं कि किन इंडिकेशंस पे ये मेडिसिन ली जा सकती हैं और किस पोटेंसी में आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। तो दोस्तों अब चर्चा करते हैं कि homeopathy में कौन सी मेडिसिन हैं जो इनिशियल स्टेजेस पे ली जा सकती हैं जिससे कि fever की फर्दर प्रिवेंशन हो सके। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन है Aconite Napellus. दोस्तों ये मेडिसिन मैंने अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ की है और अपने ऊपर भी मैंने आजमाई है। दोस्तों जब सिम्टम्स आते हैं, इनिशियली बहुत स्ट्रॉन्ग सिम्टम्स आते हैं fever के और कोल्ड के सिम्टम्स आते हैं, पेशेंट आगे बोलते हैं कि ऐसे लगता है जैसे तूफान आ गया है सिम्टम्स का। दोस्तों वहां पर Aconite जो होती है सबसे मेन मेडिसिन होती है। दोस्तों first stage of inflammatory fever, यानी कि आपका गला खराब हो रहा है, गले में दर्द आ रही है, वहां पर फर्स्ट स्टेज पे Aconite बहुत effective होती है। दोस्तों Aconite first stage of fever के लिए होती है। मोस्ट केसेस में अगर राइट टाइम पे Aconite दी जाए तो fever वहीं रुक जाता है। दोस्तों अब चर्चा करते हैं homeopathic medicine Belladonna के ऊपर। दोस्तों Belladonna सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन है homeopathy में फीवर्स को ट्रीट करने के लिए और इसकी की इंडिकेशंस होती हैं, यानी कि इसकी मेन इंडिकेशंस होती हैं inflammatory fever और redness. दोस्तों ये दोनों मेन सिम्टम्स या दो मेन इंडिकेशंस हैं जिसके अराउंड Belladonna पूरा रिवॉल्व करती है, यानी कि उसके सिम्टम्स सारे उसके अराउंड रिवॉल्व करते हैं। दोस्तों inflammatory fevers का मतलब होता है जहां पर इन्फ्लामेशन प्रेजेंट होती है। दोस्तों इन्फ्लामेशन हम उसे बोलते हैं जैसे कि आपके गले में बहुत ज़्यादा सोजिश आ गई है, redness हो गई है, हीट हो गई है। दोस्तों जब हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेटरी कंडीशंस होती हैं तो उसके साथ fever भी आता है। दोस्तों वहां पर Belladonna बहुत effective होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने आपको बताया कि सोर थ्रोट हो गया, गला खराब हो गया, आपको sinusitis डेवलप हो गया, यानी कि साइनस में इन्फ्लामेशन डेवलप होगी, तो उसके कारण जब fever आ रहा है वहां पर Belladonna बहुत effective होती है। दोस्तों सेकंड की इंडिकेशन, जो सेकंड मेन इंडिकेशन Belladonna की यूज के लिए होती है वो होता है redness. आपको फीवर्स के अंदर स्किन में बहुत redness मिलेगी, फेस एकदम लाल मिलेगा, फ्लश्ड फेस मिलेगा। दोस्तों ये एक सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होती है Belladonna का यूज करने के लिए। थर्ड मेन इंडिकेशन होती है स्किन बहुत हॉट होती है। दोस्तों हाई फीवर्स के लिए Belladonna बहुत effective होती है, जहां पर आपको कंडीशन, इन्फ्लामेटरी कंडीशंस यानी कि इन्फ्लामेशन के साथ हाई fever मिल रहा है। दोस्तों कोल्ड की सेंसिटिविटी बहुत होती है, यानी कि पेशेंट को ठंड लगती है और कोल्ड के एक्सपोजर के बाद fever अगर होता है तो वहां पर Belladonna सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है।
दोस्तों, जब से इस वायरस के कारण ये महामारी फैली है, तब से एक होम्योपैथिक दवा बहुत ज़्यादा चर्चा में है और वो है Arsenic Album. दोस्तों, Arsenic Album जानते हैं कि किन इंडिकेशंस पे यूज़ की जा सकती है fever में। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेशन जो Arsenic Album के लिए होती है वो होती है कमजोरी, और कमजोरी इतनी ज़्यादा होती है कि पेशेंट बेड से उठ के बाथरूम तक नहीं जा सकता। तो दोस्तों, कमजोरी आना fever में एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होती है Arsenic Album को यूज़ करने के लिए। दोस्तों, दूसरी होती है घबराहट होना और बेचैनी होना। दोस्तों, रेस्टलेसनेस यानी कि बेचैनी होना एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होता है Arsenic Album को यूज करने के लिए बुखार में। दोस्तों, तीसरा सिम्टम जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो होता है पीरियोडिसिटी, यानी कि बुखार एक पर्टिकुलर टाइम पे आता है और एक पर्टिकुलर टाइम पे जाता है। दोस्तों, बुखार में प्यास लगना एक बहुत कॉमन सिम्टम होता है, पर Arsenic Album जहां इंडिकेटेड होती है वहां पर प्यास एक टिपिकल तरह की होती है। दोस्तों, पेशेंट बोलता है कि मुझे थोड़ा थोड़ा पानी, एक एक सिप करके वो पानी पीता है और ठंडे पानी का पीता है। दोस्तों, अगर इस तरह की प्यास आ रही है बुखार में तो वो भी Arsenic Album की इंडिकेशन के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Arsenic Album की एक और इंडिकेशन जो कि बहुत मेन होती है वो होता है हाई fever होना। दोस्तों, अगर बुखार 101, 102 से ऊपर जा रहा है, 103, 4 तक जा रहा है, तो Arsenic Album बहुत अच्छे से इंडिकेटेड है। दोस्तों, एक और homeopathic medicine जो कि बहुत चर्चा में है जब से ये महामारी फैली है वो है Bryonia एल्बा। दोस्तों, Bryonia एल्बा एक टॉप ग्रेड medicine है homeopathy में फीवर्स को ट्रीट करने के लिए। दोस्तों, इसकी मेन इंडिकेशंस होती हैं कि fever के साथ अगर आपको चेस्ट के सिम्टम्स आ रहे हैं, यानी कि आपको सांस के सिम्टम्स आ रहे हैं, स्पेशली अगर निमोनिया डेवलप हो रहा है, तो दोस्तों सूखी खांसी आना बुखार के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होती है Bryonia का यूज़ करने के लिए। और दोस्तों, जहां निमोनिया डेवलप हो रहा है वहां पर भी Bryonia बहुत हेल्पफुल हो सकती है। दोस्तों, आखिर में मैं एक इंपॉर्टेंट medicine के ऊपर चर्चा करना चाहूँगा और वो है Gelsemium. दोस्तों, Gelsemium दी जाती है जहां पर फ्लू लाइक सिम्टम हो। फ्लू लाइक सिम्टम बुखार में बहुत अक्सर मिलते हैं, या फ्लू फीवर्स जिसे हम बोलते हैं, फ्लू बोलते हैं, इन्फ्लुएंजाज बोलते हैं, वहाँ पर Gelsemium बहुत effective होती है। दोस्तों, फ्लू में आपको टिपिकल सिम्टम्स मिलेंगे कि आपको रनी नोज हो रहा है, छींकें आ रही हैं, बॉडी एक्स हो रही हैं और बुखार हो रहा है। दोस्तों, यहाँ पर Gelsemium बहुत effective होती है। जो की इंडिकेशन, जो मेन इंडिकेशन Gelsemium के लिए होती हैं वो होता है कि डलनेस बहुत होती है, ड्राउजीनेस यानी कि आपको बहुत ज़्यादा नींद आएगी और डिजीनेस होगी, चक्कर जैसी फीलिंग आएगी। दोस्तों, कंपकंपाहट होना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होता है Gelsemium को यूज़ करने के लिए। दोस्तों, बॉडी पेन बहुत अक्सर मिलती हैं अगर Gelsemium यूज़ करनी हो। तो दोस्तों, ये थी चर्चा Gelsemium के ऊपर। अब आते हैं कि ये medicine आप कौन सी पोटेंसी में ले सकते हैं। दोस्तों, ऑल्दो थर्टी सी एक बड़ी सेफ पोटेंसी होती है, पर मेरी सलाह ये रहेगी कि अगर आपने ये medicine यूज़ करनी है तो आप अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से एक बारी चर्चा ज़रूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, ये थी चर्चा homeopathic medicine for fever के लिए।
दोस्तों, अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप हमारी क्लिनिक में कॉल कर सकते हैं या आप हमें ईमेल कर सकते हैं vikas@drhomeo.com पे। तो दोस्तों, अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।